अब तुम कुछ मत बोलो, अब तुम कुछ मत बोलो, मेरे कान बहुत पक गए हैं। अब तुम कुछ मत बोलो, मेरे कान बहुत पक गए हैं और तुम्हारी बातें आज भी कच्ची हैं, और तुम्हारी बातें आज भी कच्ची हैं। ये और बात है, ये और बात है कि तुम्हारी चांद सितारों वाली बातें सुनने में बहुत अच्छी हैं। तुम्हारी चांद सितारों वाली बातें सुनने में बहुत अच्छी हैं। तुम कहोगे कि मैं भूख रहा हूं, तुम कहोगे कि मैं भूख रहा हूं, लेकिन तुम नहीं जानते मेरे अंदर बहुत कुत्ते हैं। तुम नहीं जानते मेरे अंदर बहुत कुत्ते हैं। और अब, और अब वो इतने भयानक हो चुके हैं, इतने भयानक हो चुके हैं कि किसी भी वक्त तुम्हें चीर कर तुम्हारी अंतड़ियां बाहर निकाल सकते हैं। किसी भी वक्त तुम्हें चीर कर तुम्हारी अंतड़ियां बाहर निकाल सकते हैं। और मुझे ये भी पता है, मुझे ये भी पता है कि तुम्हारे अंदर से अब लाल खून का एक कतरा भी नहीं निकलेगा। तुम्हारे अंदर से अब लाल खून का एक कतरा भी नहीं निकलेगा, क्योंकि तुम, तुम अब एक तिलचट्टे हो। तिलचट्टे का खून सफेद होता है। क्योंकि तुम अब एक तिलचट्टे हो और उस जमीन से चिपक गए हो, और उस जमीन से चिपक गए हो। लेकिन तुम भी देख लेना, लेकिन तुम भी देख लेना, ऊपर आकाश में चिपके तुम्हारे उस चांद को अब मैं रोटी बना दूंगा। तुम्हारे आकाश में चिपके उस चांद को अब मैं रोटी बना दूंगा और सारे सितारों की पकौड़ियां तल दूंगा, और सारे सितारों को पकौड़ियां तल दूंगा। क्यों करूंगा ऐसा? क्योंकि इनके रहते भी तुमने किसी के लिए रोशनी नहीं रहने दी। क्योंकि इनके रहते भी तुमने किसी के लिए रोशनी नहीं रहने दी। और तुम्हें जितना अच्छा लगा, तुम्हें जितना अच्छा लगा, सिर्फ और सिर्फ उतनी ही बात कहने दी। हम कपड़ों के लिए चिल्लाए तो तुमने अपने कपड़े बदल लिए। हम कपड़ों के लिए चिल्लाए तो तुमने अपने कपड़े बदल लिए। हमने मुरझाए चेहरे दिखाए तो तुम चेहरा बदल कर आ गए। हमने मुरझाए चेहरे दिखाए तो तुम चेहरा बदल कर आ गए। हमने कहा कि हम आज तक नहीं बदले, आम आदमी कह रहा है, हमने कहा कि हम आज तक नहीं बदले तो तुमने आंखें लाल कर सलाह दी कि अब अपनी कलम की स्याही बदल दो। तुमने आंखें लाल कर सलाह दी कि अब अपनी कलम की स्याही बदल दो और अपने दिमाग में रेंगते हुए कीड़ों को मसल दो। अपनी कलम की स्याही बदल दो, अपने दिमाग में रेंगते हुए कीड़ों को मसल दो, फिर आकर ये प्रमाण पत्र ले जाओ। ये कविता बहुत अच्छी है।
फिर आकर ये प्रमाण पत्र ले जाओ, ये कविता बहुत अच्छी है, लेकिन मैं सच कहता हूं, मैं सच कहता हूं, ये कविता नहीं, ये कविता नहीं, ये कविता नहीं, ये कविता नहीं।